अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब अपने घरों में ठीक ठाक होंगे। आज मैं एक मफ़िन बनाने लगी हूँ और मैंने मेरे पास गाजर थी, ब्रोकली थी और मेरे पास मटर थे, तो मैंने उनको थोड़ा सा बॉईल कर लिया है। ज़्यादा नहीं किया, ज़्यादा मैशी नहीं किया, नरम नहीं किया सब्ज़ियों को, बस हल्का सा एक तो बॉयल आने तक किया है, क्योंकि ये ग्रिल जब होंगे, ये पकेंगे तो तब भी ये नरम हो जाएंगे। इसके अलावा अभी मैं थ्री एग्स ले रही हूँ और जो मैंने सब्ज़ियाँ थी उनको सिर्फ बॉईल किया है, कोई सॉल्ट नहीं डाला उसमें। और दूसरा मेरे पास चिकन था, चिकन कोई भी सा भी हो, अगर आपने ग्रिल किया है वो पड़ा है, अगर आपके पास लेफ़्ट ओवर सालन में चिकन है तो बोटी लेके उसको श्रेड कर लें, चॉइस आपकी अपनी है। और चिकन नहीं भी हो ज़रूरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा चिकन का टेस्ट अच्छा आता है, तो इसलिए मेरे पास था, मैंने वो इसमें ऐड कर लिया। और इसके अलावा मैं अब इसमें ब्लैक पेपर शामिल करूँगी और इसमें बेसिकली इस डिश में ब्लैक पेपर और सॉल्ट जो है वो ही इसके मेन इंग्रेडिएंट है, वही जाते हैं। लेकिन क्योंकि हम लोग एशियन टच इसमें देंगे तो मैं इसमें थोड़ा सा पार्सले डालूँगी और इसके अलावा मिक्स्ड हर्ब डालूँगी। नहीं है आपके पास बिल्कुल ना डालें। और इसके अलावा मैं इसमें गार्लिक पाउडर डालूँगी, ये भी टोटली टेस्ट पे है, अगर है तो डाल लें, नहीं तो नहीं है तो सिर्फ नमक, काली काली मिर्च और इसके अलावा थोड़ा सा पेपरिका अगर है या लाल मिर्चें या फिर चिली फ्लेक्स, आप ये लोग डाल ये डाल सकते हैं। बिल्कुल टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा और वैसा ही टेस्ट आएगा, अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस मैंने ये इसमें ऐड किया था और करने के बाद इसमें इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया था। इसको अच्छे तरीके से बीट करना है ताकि अंडे जो हैं वो अच्छे तरीके से बीट हो जाएं, उनको थोड़ा सा फ्लफ़ी सा करके तो उसके बाद इसको असम्बल करेंगे। मेरे पास ये पार्सले मेरे पास पार्सले थी और मैंने गार्लिक पाउडर डाला और इसके अलावा मैंने पेपरिका डाला है। पेपरिका क्योंकि मैं इसमें हरी मिर्चें जो है एंड पे शामिल करूँगी तो इसलिए मैंने इसमें जो है पेपरिका डाला है। पेपरिका का टेस्ट इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, ये स्वीट चिली होती है। अभी आज आजकल जिस तरह की सिचुएशन चल रही है, बाहर जा नहीं सकते हैं, घरों में बंद हैं और ज़्यादा बच्चे जो हैं वो अगर पसंद करते हैं तो ऐसी चीज़ें जो हैं वो बच्चों के लिए हेल्दी भी हैं और अगर वो शौक़ से खाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बच्चे जो हैं कोई एक्टिविटी नहीं है उनकी और इन मुल्कों में तो वेदर भी अभी इतना अच्छा नहीं हुआ है कि बच्चे जो हैं वो बाहर निकल के खेल सकें, गार्डन में खेल लें, बैकयार्ड में खेल लें। तो बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला ये मुश्किल वक्त जो है जल्दी ठीक हो जाए और बैक टू नॉर्मल लाइफ आ जाए। अभी मैंने मेरे इसमें कोई सा भी ऑयल लेके तो आप उसको अच्छे तरीके से ब्रश कर लें, बहुत अच्छे तरीके से इसको ऑयल लगाना है क्योंकि फिर ताकि जब हम इसको निकालेंगे तो वो नीचे से चिपके नहीं। और थोड़ी थोड़ी सब्ज़ी जो है वो इन सब में मफ़िन जो कप्स हैं उनमें पैक कर देंगे।
बस इतनी सी रखेंगे कि ओवरलोड ना हो और जो मफ़िन्स हैं, क्योंकि ये जब पकेंगे तो ये बाहर बाहर को सारा ना आए तो इसलिए बस इसको इतना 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 डालेंगे कि तकरीबन मेरी छः मफ़िन्स के लिए इतनी सब्ज़ी थी और ये पूरे में इसमें आ गई थी। तो बस ये सब्ज़ी इसमें डालने के बाद अभी मैं इसके ऊपर थोड़ी सी जो है वो चीज़ डाल रही हूँ। तो मेरे पास ये जो है मोज़रेला चीज़ थी, आपके पास अगर चेडर चीज़ है वो डाल दें, कोई सी भी चीज़ है आप वो डाल दें। तो मेरे पास मोज़रेला थी, मैंने वो डाल दी थोड़ी सी और बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी डाली है। और ये इसके अलावा जो मेरा एग का मिक्सचर था मैंने वो इसके ऊपर डाल देना है। इसका कोई नहीं है कि कितना डालना है, आप अंदाज़े से डाल लें। और डालने के बाद इसके ऊपर मैंने हरी मिर्च जो थी वो काटी थी, काट के डाली थी क्योंकि थोड़ा सा स्पाइस को इन्हेंस करने के लिए। और बस इसको मैंने 180 डिग्रीज़ पे जो है वो मैंने इसको बेक कर लिया था तकरीबन तकरीबन फाइव टू सेवन मिनट्स में ये बेक हो गए थे। और मैं हंड्रेड एटी टेम्परेचर रखा था ओवन का और इसको बेक किया था, ग्रिल नहीं किया था। इसके अलावा आप अपना टेम्परेचर अपने ओवन के टेम्परेचर के हिसाब से देख लीजिएगा। तो बस ये इसको सारा जो था वो एग्स भी तकरीबन तीन जो थे वो मो इनफ थे फॉर सिक्स एग मफ़िन्स के लिए। और ये मैंने अब इसमें ऊपर थोड़ी सी जो है वो चिलीज़ कट करके डालूँगी। ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालें, नहीं पसंद है तो बिल्कुल ना डालें। लेकिन चिलीज़ से बहुत अच्छा एक टेस्ट आया था और बहुत मज़े के ये बने थे। तो ये बन गए थे और इसके बाद इसको तकरीबन फाइव मिनट्स के लिए मैंने ऐसे ही छोड़ा था। फिर उसके बाद छुरी से जो है वो किनारे काट के तो ये निकाल लिए थे। और ये एज़ इट इज़ जो है ये बहुत अच्छे थे, केचप के साथ दें, चिली गार्लिक सॉस के साथ दें, ये बहुत मज़े के लगे थे। अभी क्योंकि आजकल करने को कुछ है नहीं है, बच्चे भी घर पे हैं और इसके अलावा घर में जो है वो बस हम बंद हैं। मैंने धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें जो थी उनकी चटनी बनाई और बना के मैं उसको फ्रीज़ करने लगी थी। फ्रीज़ की हुई जो चटनी है वो बस उसका प्रोसेस जो था वो थोड़ा सा आप, मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। सबको आता है, लेकिन सिर्फ़ इसलिए क्योंकि ये बहुत फ़ायदा देती है। हर दफ़ा अगर हमने आपको चटनी चाहिए तो हर दफ़ा ताज़ी बनाना मुश्किल हो जाता है। फ्रीज़ की हुई जो चीज़ होती है, चटनी बनाई हुई, वो काम आ जाती है। और वैसे भी आगे रोज़े आ रहे हैं तो रोज़ों में बहुत काम आती है क्योंकि रोज़ा रखने के बाद जब शाम में इफ़तारी बनानी होती है तो इतना दिल नहीं करता है मेहनत करने को। तो कुछ ये छोटी छोटी जो तैयारी होती है ये अगर करके रखी जाए तो ईज़ी हो जाती है इफ़तारी बनाना। तो बस आज सोचा कि चटनी बना के फ्रीज़ करती हूँ और साथ में imli की चटनी बनाऊँगी और उसको फ्रीज़ करूँगी। imli की चटनी जो है वो फ्रीज़ की हुई, उसको गर्मा, ये जैसे पुदीने की वाली चटनी है और imli की चटनी है, अगर हम उसको थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव कर लें और उसके बाद वो नरम हो जाती है तो वो हम उसको दही भल्लों में और जो भी है चना चाट है कुछ भी है उसमें हम अगर यूज़ करेंगे तो बहुत इजी हो जाती है, क्योंकि हर दफ़ा नई बनाना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो ये मैंने बस आइस क्यूब के स्पेयर जो हैं वो मैंने कंटेनर रखे हुए इनमें डाला, डाल के फ्रीज़र में रख दिए। और मैं imli की चटनी बनाने लगी हूँ। imli का मैंने फुल पैक लेके उसको मैंने भिगो के रखी हुई थी और उसको जैसे हो गया तो उसको पानी जो था वो लेके और अब मैं उसमें गुड़ डाल रही हूँ। अगर आपने शुगर डालनी है शुगर डाल दें। मैंने गुड़ डाला है और मैंने अब इसमें नम काली काली मिर्च डाली है, एक सिनेमन स्टिक डाली है। इसके अलावा मैंने दो लौंगें इसमें डाली थी। काला नमक डालूँगी। ये थोड़ी डिफरेंट स्टाइल की चटनी है और ये बहुत मज़े की बनी है। मैंने थोड़ी सौंफ इसमें डाली है। और ये वाइट पेपर है, वाइट पेपर पाउडर ये ये डाला है। थोड़ी सी चटपटी सी बनाएंगे क्योंकि imli की चटनी वैसे तो खाई नहीं जाती है। अगर हमने इसमें चना चाट में डालनी है या दही भल्लों में डालनी है तो थोड़ा सा एक स्पाइस किक होना चाहिए। थोड़ी सी पेपरिका डालूँगी। मैं लाल मिर्चें बहुत कम यूज़ करती हूँ ऐसी चीज़ों में, मैं पेपरिका ज़्यादा यूज़ करती हूँ क्योंकि ये स्वीट चिली होती है, इसका फ्लेवर नहीं होता लेकिन कलर बहुत अच्छा आता है। और ये खजूरें हैं, इनको तकरीबन फोर टू फाइव खजूरें हैं, वो मैंने इसमें डालनी है। इसीलिए मैंने गुड़ जो था वो बहुत कम डाला था, तकरीबन दो तीन जो थी गुड़ की डलियाँ वो डालनी थी, ज़्यादा गुड़ नहीं डाला क्योंकि मैंने खजूरें इसमें डालनी थी। और बस इसको पकाऊंगी अच्छे तरीके से ताकि खजूरें जो हैं वो भी गल जाएं और स्पाइस जो है वो अच्छे तरीके से निकल के आ जाए। ये imli की चटनी जो है ये आ, अगर इसी तरीके से, क्योंकि मैंने इसमें सिनेमन स्टिक डाली है, जब ये बिल्कुल रेडी होने वाली पे आ जाएगी तो तब मैं इसमें से सिनेमन स्टिक निकाल दूँगी। और इसके अलावा मैंने इसमें जो लौंगें डाली हैं वो भी मैं निकाल दूँगी। और ये पल्प जो है मैं ये छानूँगी तो मैं इसको फेंकूँगी नहीं, इसको मैं अच्छे तरीके से क्रश कर लूँगी अच्छे तरीके से। अगर आप ब्लेंड में करना चाहें तो ब्लेंड कर लें, करने के बाद दोबारा फिर इसी imli के चटनी इसी imli में शामिल करें। कभी भी पल्प जो है उसको फेंके नहीं क्योंकि सारा फ्लेवर पल्प में होता है। और मैं इसमें चाट मसाला डाल रही हूँ और ज़ीरा पाउडर। ये मेरा भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा था तो वो मैंने वो इसमें डाला है और चाट मसाला डाला है इसमें। थोड़ी सी पार्सले डालूँगी। ये थोड़ा सा धनिए का धनिए का धनिया सा जैसे धनिए का होता है ऐसा थोड़ा सा फ्लेवर दे देता है और ऐसा थोड़ा सा कलर दे देता है तो अच्छा लगता है खाने में।
नहीं है तो बिल्कुल नहीं डालें, ज़रूरत नहीं है। और ये देखें, ये जैसे ये मेरा, मैंने इसको छाना है तो ये पल्प जो था ये आ, बिल्कुल मैंने इसको अच्छे तरीके से नरम करके तो मैंने उसी imli में दोबारा डाल दिया था। और अभी मैंने कॉर्नफ्लावर जो था उसको थोड़ा सा एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया, ज़्यादा नहीं लिया, और उसको पानी में घोल के तो मैंने इसमें डाल दिया। इसको बस थोड़ा सा पकाऊंगी कि थोड़ा थिक हो जाए। अगर मैं इसको इसी तरह पकाती रहती तो ये रिड्यूस होके थिक हो जानी थी, लेकिन वो फिर बहुत कम रह जानी थी। और मुझे इतनी, क्योंकि मुझे ये थोड़ी ज़्यादा चाहिए थी, मैंने इसको फ्रीज़ करना था, तो इसलिए मैंने इसको आ, इसी स्टेज पे कॉर्नफ्लावर डाल दिया, क्योंकि पक चुके थे सारे उसके स्पाइस जो थे वो अंदर जा वो पक चुके थे, तो इसलिए मैंने आ, इसमें कॉर्नफ्लावर डाल दिया ताकि मुझे इसी स्टेज पे ये थिक हो जाए। तो ये रेडी हो गई थी और मैंने इसको भी जो है वो क्यूब्स में डाल लिया था। लेकिन जब हम ये जब फ्रीज़ होगी तो उसके बाद ये थोड़ी नरम होगी, लेकिन जैसे कुछ अर्सा ये फ्रीज़र में पड़ी रहेगी तो ये इसकी जो क्यूब्स हैं वो सख्त हो जाएंगे। तो ये मेरी जो थी चटनी धनिया पुदीने की वो भी जम चुकी थी। ऐसे मैंने बैग्स बना लिए थे और imli की चटनी जो थी वो भी रेडी हो गई थी। तो ये इंशाल्लाह जो है रोज़ों तक मेरे बहुत काम आएगी। तो अभी मेरे हस्बैंड जो थे वो sandwich बनाने लगे थे। और चॉपर में जो है वो हरी मिर्चें डाली हैं, मेयोनीज़ डाली है, इसके अलावा हरा धनिया डाला है और नमक और काली मिर्च। ये डालने के बाद इसमें थोड़ा सा तकरीबन एक से दो स्पून जो है वो दूध डाला है और एक अच्छा सा फाइन सा पेस्ट बना लिया। और इतने अच्छे तरीके से इसको चॉप किया है कि अच्छा सा जो है वो पेस्ट बन जाए फ़ाइन सा। जैसे ही पेस्ट रेडी हुआ है तो अभी ये ब्रेड के ऊपर जो है वो बटर लगाया है। मक्खन लगाने के बाद सॉफ्ट मक्खन लगाया है जो अच्छे तरीके से स्प्रेड हो जाए। और इसके अलावा इस पर टमाटर के स्लाइस और इसके अलावा जो अनियन है वो रख लगाएंगे। और सबसे पहले तो जो चटनी बनाई है, जो सॉस बनाई है वो सॉस लगाएंगे। और सॉस लगाने के बाद उसके बाद ये थ्री लेयर sandwich बनेगा। तो तकरीबन तीनों ही ब्रेड के जो स्लाइसेस हैं उनके ऊपर ये वाली सॉस लगेगी। इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई भी अगर वेजिटेबल्स है आपके पास आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें शिमला मिर्च डाल सकते हैं, इसमें बंद गोभी डाल सकते हैं, जो अगर चिकन है वो डाल सकते हैं। कुछ भी अगर आपके पास है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसमें सारा जो फ्लेवर और जो सारा जो मज़ा था वो सिर्फ़ इसका सॉस का था। सॉस की वजह से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया था।
अभी टमाटर के स्लाइस डाले हैं और अनियंस शामिल किए हैं और दूसरे ब्रेड के पीस के ऊपर वो सलामी लगाएंगे। आपके ऑप्शन है, अगर आपके पास कोई भी चीज़ स्लाइस है तो वो इसके ऊपर लगा सकते हैं। हम लोग ने मोज़रेला चीज़ इसके ऊपर लगाई थी। फ़ूड को डिफरेंट स्टाइल से ट्राई करना जो है वो बहुत अच्छा होता है, उसको ट्राई करते रहना चाहिए। जितना डिफरेंट स्टाइल से बनाएंगे उतना अच्छा बनता है। और ट्राई नहीं करेंगे तो पता कैसे लगेगा कि चीज़ अच्छी बनी है कि नहीं बनी है। ख़राब बनती है कोई नहीं है, यही है ना, एक दफ़ा ख़राब बनेगी, दूसरी दफ़ा ट्राई करेंगे कुछ बेहतर हो जाएगी, अगली दफ़ा ट्राई करेंगे उससे भी अच्छी बनेगी। लेकिन ट्राई करना चाहिए। ट्राई किए बिना हम लोग नहीं कह सकते कि हम लोग ये चीज़ बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं। तो हमेशा जो है वो पहली दफ़ा में अगर कोई चीज़ बना रहे हैं तो अगर नहीं अच्छी बनती है, कॉन्फिडेंट लूज़ ना करें अपना, अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखें कि अगले अगली दफ़ा हम अगर ट्राई करेंगे तो हम अपनी जो गलतियां हैं उनको हम ज़रूर नोटिस करेंगे और हम अगली गलती अपनी गलतियों से ज़रूर सीखेंगे। तो अभी ये जो है ये इसको लेयर दे के और इसको ग्रिल कर लेना है। ग्रिल नहीं है तो फ्राइंग पैन में हल्का सा बटर लगा के आप उसमें भी ग्रिल कर सकते हैं। मकसद सिर्फ यही है, सब कुछ कुक है, मकसद सिर्फ यही है कि अच्छा सा एक जो ब्रेड के ऊपर जो मार्क्स आते हैं वो आ जाएं और जो चीज़ इसमें डाली है वो मेल्ट हो जाए। तो बस अभी बहुत चीज़ी सा और बहुत ये सॉसी सा sandwich बना था। और ये एक sandwich जो था ये हम, मैंने और मेरे हस्बैंड दोनों ने खाया था क्योंकि ये बहुत हैवी था और बहुत फीलिंग वाला था। तो बस इसको ग्रिल किया और ये sandwich जो था ये रेडी हो गया था। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको आज की रेसिपी जो है वो कैसी लगी फ़ीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा और पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और subscribe कीजिएगा और अपना अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद।